अगर ई जूतवा खोल के बहिन एक जूतवा ऐसा मार देते ना उसको तो ओकर मैया तो हमरा से कहतो ले हमर बेटा के छोड़ दही जूता जूता ना मारा। दम ओपन बोल दी थी जे भी मुसलमान है तो तू मुसलमाने बन के रहो। हाथ में जो चोला पहन ले थे ना बांध के, या तू बजरंग बली के लॉकेट जय श्री राम के जो नारा लगा दे थे, सरासर अन्याय है। अगर तुमको बनना है तो तुमको आगे से मोहम्मद हटा देना होगा। देखबू ना कि तू हमार दोस्त है कि तू कौन है, इतना मार मरबो, इतना मार मरबो, अब मार मार के हम तोरा तो पूरा घुमा देबू मस्जिद से लेके कहाँ कहाँ तक। sameerchowdhri पूरा केस लड़ेगा, दस लाख रुपया बीस लाख रुपया जे खर्चा होगा sameerchowdhri देने के लिए तैयार है।
delhi से एक दिल दहला देने वाली घटना सामने आई है, जिसमें साक्षी नाम के 16 साल की एक बच्ची को एक दरिंदे ने लगभग एक मिनट छः सेकंड में 25 से 30 बार चाकू से वार करता है। उतना से अगर उसका मन नहीं भरा, उसके बाद फिर रिटर्न घूम के आता है और फिर पत्थर से माथे पर उसके वार करता है और जब उसको लग जाता है कि पूरी तरह मर गई है, उसके बाद बड़ी आराम से वहाँ से निकलता है। ये घटना जो कुछ दिन पहले श्रद्धा के साथ हुई थी, जिसको 40 टुकड़े में कर कर उसी के फ्रिज में बंद कर दिया गया था, वो मैटर सुलझा भी नहीं कि एक और सामने आ गया है मैटर। इसी पर बात करने के लिए हमारे साथ भोजपुरी एक्टर sameerchowdhri जी मौजूद है, इनसे जानने का प्रयास करेंगे। भैया सबसे पहले आपका स्वागत है।
नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल।
भैया जो घटना हो रहा है, एक मैटर सुलझा नहीं जिसको 40 टुकड़ा में करके फ्रिज में रख दिया गया था, और एक सामने मैटर आ गया जिसमें एक मिनट में लगभग 30 से 40 बार वार किया गया है चाकू से सर पे।
नहीं नहीं, हम पूछना चाहते हैं कि उन बहनों से जो अपन मैया बाबू से प्यार नहीं करता है, जो अपना भाई बहन से प्यार नहीं करता है और धर्म परिवर्तन वाले लोगों से प्यार कर बैठता है। यही मैटर था अभी पटना सिटी, पटना कॉलेज की तरफ एगो मुसलमान लड़का हिंदू लड़का को मार रहा था और मारते मारते क्या बोल रहा है जानते हैं? पड़ाक पड़ाक, तू बड़का हिंदू बनता, बड़का भगवाधारी बनता। देखिए मानसिकता देखिए उस लौंडे को। और हम ये पूछना चाहते हैं तमाम बहन लोग से, हम कहना चाहते हैं कि क्या चाहती हो तुम लोग कि तोर भाई लोग मारा जाए, तोर भाई लोग जो तुम लोग के लिए आवाज़ उठाता है वो अपन मैया के चूड़ी पहन लेबे? वैसा हिंदू नहीं है हम लोग, बता दे रहे हैं। ये जो घटना का अंजाम दिया गया है उस शर्मनाक जो लो, लोग जो हो पड़ी था,
वहां पर भैया 4 से 5 लोग गुजरे, लेकिन किसी को हिम्मत नहीं हुआ, कोई चाह नहीं बचाने के लिए।
चार चार पांच लोग नहीं, बीस लोग हम देखे हैं, क्योंकि हम इस चीज़ के बहुत अंदर से जानकारी लिए।
जी,
बीस लोग जो था वो बीसों जो है नाजायज के औलाद था, ओकर मैया कहीं और से इस सबको पैदा कर दिया। हम तमाम को बोल रहे हैं, हम तमाम लोग के बोल रहे हैं, अगर तू हिंदू भी है तो बेटा तोरो मैया चढ़को हो तबे तू पैदा हो गए।
सबको तमाशा लग रहा था।
हमरा कहना में ही कि गाली नहीं देना चाहते हैं, लेकिन शर्मनाक बात है, देखिए हरामी के पिल्लों को, इसके सामने किसी बहन को खचा खच खचा खच ऐसे मार रहा है। अगर ये जूतवा खोल के बहन एक जूतवा ऐसा मार देते ना उसको तो ओकर मैया तो हमरा से कहतो ले हमर बेटा के छोड़ दही जूता जूता ना मारा।
सबसे बड़ी बात है कि वो लोग जो वहां से गुजरे थे उसको तो मजाक लगा था कि ड्रामा हो रहा है, अगर उसी के ब-, बाल बच्चे के साथ इस तरह से होता तब क्या करता।
नहीं नहीं, हम पूछते हैं तमाम मुसलमान भाई से जिसको लगता है क्या भाई ये अंजाम सही है, एकदम दिल से बोलना, और नीचे गलत कमेंट जे कर ले बेटा, अब हम बता दे ओपन खुला चैलेंज दे दे एकदम ओपन मीडिया के माध्यम से, जे भी इस गलत चीज, मान लीजिए कि जिस प्रकार घटना का अंजाम दिया गया, कुछ मुसलमान भाई लोग या कुछ झाटू टाइप के हिंदू लोग जो है वो लिखेगा कि अपना चेहरा बना रहा, ये कर रहा, वो कर रहा।
जी,
खोज के घर में घुस के पेल देबो।
अच्छा बताइए, जो लोग भाईचारा का संदेश देते हैं कि हम सब भाईचारा है, तो क्या कोई भी मुस्लिम समुदाय के लोग आए हैं इंसाफ के लिए आवाज़ उठाने की, इंसाफ मिलना चाहिए, तो ना मानेंगे कि भाईचारा का संदेश है, सब भाईचारा है?
नहीं नहीं, आया है ना, आया।
आया है,
बहुत मुसलमान भाई लोग आज सामने भी आया, कह रहा कि इस लड़के को सजाए मौत मिलनी चाहिए। तो हम बोले रहे भैया मौत के मौत मत दे, सरकार का अपना नियम है, कानून का अपना नियम है और न्यायाधीश का अपना नियम है। हाँ, तो इस तहत के अनुसार इसको सजाए मौत दी जाती है, कलमा के पटाख सुन तोड़ देवल जैतो, ठीक है, जो भी है। लेकिन हम उन हिंदू बहने लोग से हम पूछना चाहते हैं कि तू लोग के समझ में नहीं आ रहा है क्या? फिल्म देखी नहीं केरला स्टोरी? ये केरला स्टोरी तुम ही लोग के लिए बनाया गया था। कोई ऐसा हमको मैटर बताओ भाई जिसमें कोई हिंदू लड़का किसी मुस्लिम लड़की को इस तरह से घटना अंजाम दिया, कोई मैटर बताओ, कोई एगो ना ना है।
एक भी नहीं, एक भी नहीं है। और एक, एक और बात है कि जो लड़का था, नाम साहिल है, साहिल खान इसका पूरा नाम है, और हाथ में कलावा पहने हुए था और रुद्राक्ष।
ये भी ये बात याद कर ले बेटा, दम ओपन बोल दी थी जे भी मुसलमान है तो तू मुसलमाने बन के रहो। हाथ में जो चोला पहन ले थे ना बांध के, या तू बजरंग बली के लॉकेट जय श्री राम के जो नारा लगा दे थे, सरासर अन्याय है। अगर तुमको बनना है तो तुमको आगे से मोहम्मद हटा देना होगा। मोहम्मद हटाने के बाद तुम जय श्री राम का नारा लगाओगे या तुम हाथ में कलमा बांधेगा, अरे छोड़ेंगे नहीं कोई के। नहीं नहीं, वो प्लानिंग के तहत काम किया गया। वो जान रहा था कि आजकल के लड़की लोग जो हिंदू लोग हो ये सब तो महा खत्म हो, ये सब को तो खाली लगाओ, का चाहो ना चाहो। हम तमाम बहन को भी बोल रहे हैं, बहन बोलने के बाद भी हम तुमको बोल रहे हैं कि तुम लोग जो काम कर रही हो ये अपने माता पिता को शर्मनाक करने का काम कर रहे हो। तमाम हिंदू भगवान खाली तूने सोमवार के दिन हे भोले बाबा दूसरा मतलब खाली इतने करेंगे ये लोग।
वो माता पिता जो वो माँ नौ महीना कोख में रख के पालती है, क्या वो प्यार नहीं करती है घर उसके घर बारे, तो इसको दूसरा के प्यार का जरूरत पड़ता है।
नहीं नहीं नहीं, हाँ, बस ये हम ही लोग के धर्म में खाली देखे को मिले था। जिस प्रकार आज जो हत्याकांड हो गल बा, देखा कि चार बार पत्थर से कुछ चुकनी चुकनी कर देवल गल बा। देख ले तोरे साथ भी यही घटना घटतो, अगर तू प्यार करी तो ना बाबू तो तोरो साथ यही होतो। बात सुन ले, समझ ले, दिमागवा खोल ले, आ जकरा ना समझ में तो कमेंट में मोबाइल नंबर दे दिए बउआ, जकरा हमरा से लड़े झगड़े का मन हो तो खाली नंबर दे दिए, मैया पे चढ़े हम चले तोहर।
मतलब समझ में नहीं आता है कि कभी पालघर में साधु को मारा जाता है, वहाँ पर लोग देखते हैं, लेकिन कोई लोग जो है मदद के लिए सामने नहीं आते हैं, एक भी लोग नहीं आते हैं।
ना ऐसा बात नहीं है, मदद के लिए लोग सामने आ रहे हैं और सामने आएंगे भी।
तो मरने के बाद आ रहे हैं ना भैया, उस समय, उस समय, उस समय बचाने का प्रयास नहीं ना किया किसी ने।
खाली हाँ, ये उस समय नामर्द सब था ना यार वहाँ पे।
सबको चूड़ी पहन लेना चाहिए जो भी लोग वहां से गुजर रहे थे।
ना ना देख बाबू, तो हम समझ सके कि तू हिंदू है, खून खोलते हो तोरा। हम बता दें कि वो सब जो आदमी सब जो घूम रहा था ना, वो सब delhi के रेड लाइट एरिया देख ले हैं, कोची नाम है ओकर, हम सुन ले जीबी, वो सब जीबी रोड के पैदाइश है।
जीबी रोड, जीबी रोड।
जितना वहाँ पे घूम रहा था, जो भी आदमी था, जो भी इस कांड में अगर अपना हस्तक्षेप नहीं दिया है तो सब जीबी रोड की पैदाइश था, इसीलिए उसने उसको बचाने का नहीं सोचा, सोचा कि चलो हटाओ हटाओ हटाओ।
उसके माता पिता गरीब है, कैसे उसका केस लड़ेंगे, कैसे उसको न्याय मिलेगा?
ये बात है। sameerchowdhri, sameerchowdhri पूरा केस लड़ेगा, 10 लाख रुपया 20 लाख रुपया जे खर्चा होगा sameerchowdhri देने के लिए तैयार है। और हम ये भी बता दे रहे हैं, हम कोई नेता नहीं है, लेकिन हम समाज का बेटा है।
लड़ लड़िएगा ना, पीछे नहीं ना हटिएगा।
7 लाख रुपया हम जियान कर ली ना करीना नाम के बेटी पे, जकर सांप वाले पेट में।
जी जी। अच्छा भैया, एक बात सीधा बता दीजिए, जो भी हमारे हिंदू बहनों के साथ इस तरह के लव जिहाद करने का प्रयास करता है, अपना धर्म धर्म का चोला ओढ़ के हिंदू धर्म का, क्या कहिएगा उसको?
हम उन लोग को तो चेतावनी दे दिए हैं कि जहिया नजर में आ गए, जहिया देख ले ले कि हम दे, कोई बोल दे कि फलानमा हवा ऐसे पहन ले हवा, हम देखबो ना कि तू हमार दोस्त है कि तू कौन है, इतना मार मारबो, इतना मार मारबो, अब मार मार के हम तोरा तो पूरा घुमा देबो मस्जिद से लेके कहाँ कहाँ तक।
जितने भी हमारे भाई इस वीडियो को देख रहे हैं, वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें और हमारे जो भी बहन है, कृपया आप लोग ऐसे लोगों के बात में ना आए और न फंसे और इस वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें। अगर इस वीडियो को फेसबुक पेज पे देख रहे हैं तो वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें, पेज को फॉलो करें। तब तक के लिए देखते रहिए Republic Bihar 24 न्यूज। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, जय बिहार।